ऑनरेबल चेयरमैन सर, आज एक बहुत बड़ा एपिडेमिक कहिए या कुछ भी कहिए, हिंदुस्तान को और सारा दुनिया को ये कोरोना वायरस हिला के रख दिया है। इसका रूप पहले COVID-19, उसके बाद डेल्टा वेरिएंट, अभी ओमिक्रॉन का नाम सुनाई दे रहा है। ऑनरेबल चेयरमैन सर, मैं ASHA workers, nurses, laboratory assistants, police department, जितना एडमिनिस्ट्रेशन अपना जान गंवाया है और इस सदन में भी बहुत लोगों ने जान गंवाया है और लेजिस्लेटिव असेंबली में भी जान गंवाया है, इनको हम सब नमन करते हैं। साथ में मैं मेरा ये शंकर जी ने अभी कहा two thousand, two thousand twenty, twenty-one, sixteen जनवरी से ये वैक्सीन शुरू हुआ, लेकिन इसको बीजेपी वैक्सीन या नाना करम हर तरह का बदनाम करके इसका वैक्सीन परसेंटेज लेने नहीं दिया। मार्च 1 तारीख को सेकेंड वैक्सीन सेकेंड फेज लिया, जिसमें हम लोगों हमने भी लिया। साथ में फोर्टीन नवंबर अप्रैल को थर्ड फेज लिया। इतना बढ़िया मेहनत किया मोदी साहब ने। मैं यहाँ इस सदन में ये एक शब्द कहना चाहूँगा, इस महामारी में मोदी साहब, मोदी जी ना होता इस देश का क्या होना था। यही एक बहुत बड़ा प्रश्न है। लेकिन हमारा राइट साइड में जो भी पॉलिटिकल पार्टीज, हर नॉन बीजेपी स्टेट, जितना स्टेट है देश में, सारा उसका कोऑपरेशन है मोदी साहब के साथ। मुझे ऐसे लग रहा है यहाँ अपना सदन में ही, इस सदन में ही डिफरेंसेस है, लेकिन इन लोग भी ये दिल में ये चाहता है मोदी ना होता इस देश का क्या होता। तो इसलिए मैं हमारा ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर को ज़्यादा ना कहते हुए मैं सुझाव देना चाहता हूँ। उससे पहले मोदी जी ना होता आज जम्मू कश्मीर से लेके उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, सिक्किम, अरुणाचल, एंटायर नॉर्थ ईस्ट में हर जिला में, हर जिले के हॉस्पिटल में वेंटिलेटर पहुंचाया दिया गया, पीएम केयर से ऑक्सीजन प्लांट बताया गया, ये सब मोदी ना होते तो कौन करते इसका। आज हर डिस्ट्रिक्ट में वेंटिलेटर्स है, हर डिस्ट्रिक्ट में ऑक्सीजन प्लांट्स है, देश भर में सारा इस चीज को सजाया गया। मोदी ना होते कौन करते इस चीज का। इसलिए मैं मैं ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर को कुछ सुझाव मैं देता हूं। सुझाव ये है, आशा वर्कर आशा वर्कर का ऑनरेरियम इस देश में सेंट्रल असिस्टेंट जो है बहुत मिनिमम है। आशा वर्कर ही वो वर्कर है, डॉक्टर से पहले वो कोविड पेशेंट को विदाउट डिटेक्ट में हॉस्पिटल में लाया गया था। हर गली में, हर कॉलोनी में आशा वर्कर ने अपना ध्यान भी गवाया और अपना इतना मेहनत किया। तो इसलिए ऑनरेबल मिनिस्टर साहब को मैं आपका माध्यम से कहना चाहूँगा, इस देश का आशा वर्कर को इसका ऑनरेरियम इसको बढ़ाया दिया जाए और स्टेट चेयर भी इसमें दिया जाए, वो अलग चीज है, लेकिन ये मैं कहना चाहूँगा। और ऑक्सीजन प्लांट इतना सोफिस्टिकेट है, हिमालयन बेल्ट में चेयरमैन साहब आपको पूरा एक्सपीरियंस है, हिमालय प्रदेशों में ऑक्सीजन प्लांट दूर दराज इलाका में डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में प्लांट किया गया, लेकिन इसका टेक्निकल टेक्नीशियंस का कमी है और वेंटिलेटर्स हर हॉस्पिटल में बिछाया गया है, लेकिन उसमें टेक्नीशियंस का कमी है। तो इसलिए मैं ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर को आपका माध्यम से ये कहना चाहूँगा कि इसके ऊपर भी ध्यान दिया जाए। प्री रेशन भत्ता, चाइना बॉर्डर तक प्री रेशन भत्ता आप सोचिए पूर्वोत्तर राज्यों में, फिर भी हमारा अपोजिशन खुशी नहीं है। फ्री वैक्सीन दिया जिसका कॉस्ट दो हजार है लगभग चौदह सॉरी दो हजार चौदह सौ, आपको फ्री वैक्सीन दे के जीने के लिए आपको वैक्सीन देने का बावजूद भी आपको खुशी नहीं है। तो मैं अभी भी चेयरमैन साहब मैं कहूँगा, आज ये नया ओमिक्रॉन सुनाई जो दे रहा इस सदन में, इसका भी हमको चिंता करना जरूरी है। फिर भी मोदी है तो मुमकिन है, इसका भी समाधान निकलेगा। हम सबको कोऑपरेशन देने का जरूरी है। ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर को मैं चेयरमैन साहब आपका माध्यम से एक बिंदु कहना चाहूँगा। हमारा देश में more than fifty thousand foreign MBBS students बैठा हुआ है। एमसीआई का मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया का मुताबिक इनको 50 परसेंट मार्क ऑब्टेन करना चाहिए, लेकिन एमसीआई ने इस कोरोना काल में यहाँ का क्वालिफाइंग परसेंट्स को रिड्यूस किया है। लाइकवाइज जो एमबीबीएस फॉरेन डिग्री होल्डर्स को भी वन टाइम रिलैक्सेशंस करके इनका क्वालिफाइंग मार्क को रिलैक्सेशन करके जहां डॉक्टर्स का कमी है उसमें हम दूर दराज इलाका में इसको पोस्टिंग किया जा सकता है।
ओके Thank you.
तो ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर इसको ध्यान दिया जाए। तो इसलिए मैं यही कहूँगा कि हमारा अरुणाचल प्रदेश में ऐसा कोई डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल नहीं है जहां ऑक्सीजन प्लांट ना हो। हमारा नागालैंड में, मिजोरम में, मणिपुर में, आसाम में, तो उत्तराखंड में, जम्मू में ये प्लांट मोदी है तो मुमकिन है।
Ji, thank you. Shrimati Pratima Mandal,
इसलिए हम सब मिलके इस लड़ाई को लड़ना चाहिए, यही मैं कहते हुए।
thank you.